चलते चलते अंत नहीं, अंत बिना छुटकारा नहीं, इसीलिए तपस है, इसीलिए तपस है, धुआँ है, यानी इच्छा है जान लेने की, पहचान लेने की। लद्दाख में राग विराग ग्रंथ की ये पंक्तियाँ हैं जिसका सृजन किया है प्रोफेसर कृष्णनाथ जी ने। कृष्णनाथ का जन्म 1 मई 1934 को वाराणसी, उत्तर प्रदेश में हुआ और उनका समूचा बचपन, युवावस्था, कहने का भाव यह है कि उनकी समूची शिक्षा वाराणसी से ही हुई। उन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय से अर्थशास्त्र विषय में स्नातकोत्तर उपाधि प्राप्त किया। वे विश्व स्तर के अर्थशास्त्र के विद्वान माने जाते हैं। काशी विद्यापीठ में वे प्राध्यापक रहे। वास्तव में जो कृष्णनाथ जी हैं, ये शिक्षण काल से ही समाजवादी आंदोलन की ओर इनका झुकाव हो गया था। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और बाबू जयप्रकाश नारायण के साथ अनेक आंदोलनों में भाग लिया। अंग्रेजी और हिंदी भाषा के मूर्धन्य विद्वान माने जाते हैं। वे एक सुलझे हुए पत्रकार भी थे। राजनीति, पत्रकारिता और अध्यापन की प्रक्रिया से गुजरते गुजरते वे बौद्ध दर्शन की ओर मुड़ गए। भारतीय और तिब्बती आचार्यों के साथ बैठकर उन्होंने नागार्जुन के दर्शन, शून्यवाद और माध्यमिक मत तथा वज्रयानी परंपरा का अध्ययन प्रारंभ किया। वास्तव में वज्रयान जो है बौद्ध धर्म में तांत्रिक प्रभाव के चलते नई शाखा के रूप में विकसित हुआ। इसमें मंत्रों एवं तांत्रिक क्रियाओं द्वारा मोक्ष प्राप्ति का विधान प्रस्तुत किया गया है। कृष्णनाथ जी अपनी निरंतर सारस्वत साधना करते रहे और भारतीय चिंतक जे कृष्णमूर्ति ने जब बौद्ध विद्वानों के साथ चिंतन मनन प्रारंभ किया तो उसमें कृष्णनाथ जी भी शामिल थे। इसीलिए बौद्ध दर्शन पर कृष्णनाथ जी ने काफी कुछ लिखा है।
इतना कुछ करने के बाद कृष्णनाथ जी की सृजन आकांक्षा पूरी नहीं हुई। वे यायावर हो गए। यायावर मतलब घुमक्कड़। उन्होंने हिमालय की यात्रा प्रारंभ की और उन स्थलों को खोजना शुरू किया जो बौद्ध धर्म और भारतीय मिथकों से जुड़े हुए हैं। कृष्णनाथ जी ने जहां की यात्रा की, वे केवल पर्यटक नहीं रहे, बल्कि तत्ववेत्ता की दृष्टि से गए। वहां जाकर उन्होंने उस तत्व का भी अनुशीलन किया। वे केवल घुमक्कड़ के रूप में नहीं गए थे कि पर्यटन के लिए वो जा रहे हों, बल्कि एक तत्ववेत्ता के नज़रिए से उन्होंने हर स्थल का अवलोकन और अनुशीलन किया है। यह यायावर सितंबर 2016 को सदा सदा के लिए चिर निद्रा में विलीन हो गया। जैसा मैंने आपसे पहले भी बताया है कि ये केवल कृष्णनाथ जी प्रोफेसर ही नहीं थे, केवल सुप्रसिद्ध अर्थशास्त्री ही नहीं थे, बल्कि एक अच्छे लेखक भी रहे हैं। इनके जो ग्रंथ हैं, जैसे लद्दाख में राग विराग, दूसरा है किन्नर धर्मलोक, तीसरा है स्पीति में बारिश, चौथा है पृथ्वी परिक्रमा, पांचवा है हिमालय यात्रा, और छठवां ग्रंथ है अरुणाचल यात्रा, और सातवां है बौद्ध निबंधावली। इन्होंने चूंकि एक पत्रकार भी थे, इन्होंने कई ग्रंथों का संपादन भी किया है, पत्र पत्रिकाओं का। जैसे एक साहित्यिक पत्रिका कल्पना के संपादक मंडल में रहे और एक अंग्रेजी पत्रिका मैनकाइंड, इसका संपादन किया इन्होंने। ओर्थ की, ये अर्थशास्त्र की पत्रिका के प्रथम संपादक थे। बच्चों, आपकी पाठ्यपुस्तक में संकलित पाठ जो है स्पीति में बारिश यात्रा वृत्तांत है। अब सवाल ये उठता है कि यात्रा वृत्तांत है क्या? आइए इसको संक्षेप में समझते हैं। हिंदी साहित्य में यात्रा वृत्तांत एक आधुनिक गद्य विधा के रूप में स्वीकृत है, जिसके लेखन की परंपरा का श्री गणेश भारतेंदु हरिश्चंद्र से माना जाता है। ये आधुनिक काल की विधा है। किसी स्थान में बाहर से आए व्यक्ति या व्यक्तियों के अनुभवों के बारे में लिखे वृत्तांत को यात्रा वृत्तांत कहते हैं। इसमें कल्पनाशीलता एवं रोचकता का विशेष महत्व होता है।
यात्रा वृत्तांत के लेखक का उद्देश्य स्थान विशेष के संपूर्ण वैभव, संपूर्ण प्रकृति, रस्मों रिवाज, रहन सहन, आचार विचार, मनोरंजन के तरीके और जीवन के प्रति दृष्टिकोण का चित्रण होता है। विचारों के विश्लेषण और मूल्यांकन के लिए यात्रा वृत्तांत बहुत सहायक होते हैं। यात्रा वृत्तांत इसीलिए बहुत ज्ञानवर्धक होते हैं। प्रोफेसर कृष्णनाथ के अतिरिक्त भारतेंदु हरिश्चंद्र, बालकृष्ण भट्ट, श्रीधर पाठक, सत्यदेव परिव्राजक, अज्ञेय जी, राहुल सांकृत्यायन, मोहन राकेश, निर्मल वर्मा, प्रताप नारायण मिश्र, राम गोपाल गहमरी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, बाबा नागार्जुन। ये बाबा नागार्जुन वो भी बौद्ध हो गए थे बाद में, लेकिन इनका नाम था वैद्यनाथ मिश्र। इनके, इनकी कविताएँ आपने पढ़ी होगी बाबा नागार्जुन की। इन्होंने यात्रा संस्मरण भी बहुत लिखे हैं। राम वृक्ष बेनीपुरी, अनीता सक्सेना, डॉक्टर नगेंद्र आदि के यात्रा वृत्तांत बहुत प्रसिद्ध हुए हैं। और राहुल सांकृत्यायन, अज्ञेय जी और नागार्जुन को साहित्य का घुमक्कड़ बृहत्त्रयी भी कहा जाता है। अब आइए हम स्पीत में बारिश पाठ को देखें। बच्चों, स्पीत में बारिश पाठ में लेखक कृष्णनाथ जी ने अपनी स्पीत यात्रा का वर्णन किया है। स्पीत जो है हिमाचल प्रदेश के लाहुल स्पीत जिले की तहसील है, जो हिमाचल के मध्य में स्थित है। यह ऊँचे दर्रों और कठिन पहाड़ी मार्गों से घिरा हुआ है, इसीलिए इसमें परस्पर संपर्क वायरलेस सेट के माध्यम से ही हो पाता है, क्योंकि 170 मील आना जाना बसंत में भी कठिन होता है, तो शीत ऋतु में तो असंभव हो ही जाता है। प्राचीन काल में स्पीति भारतीय साम्राज्यों का अंग थी तथा मध्य युग में लद्दाख, कश्मीर, बुशहर और कुल्लू मंडल के अधीन रही।
जब कोई जोरावर सिंह जैसे लुटेरे ने स्पीत पर आक्रमण किया था तो जैसे लाहुल के लोग डायनामाइट की विस्फोट की आवाज़ सुनकर, डायनामाइट विस्फोट, डायनामाइट के विस्फोट की आवाज़ को सुनकर भयभीत होकर आँखें बंद करके और जो है चागमा का तना पकड़कर अथवा एक दूसरे को पकड़कर बैठ जाते थे, इतने भयभीत हो जाते थे। उसी प्रकार स्पीत के लोग घर छोड़कर भाग गए थे और उसने स्पीत के बिहारों को लूट लिया था। स्पीत में सन 1901 में 3231 लोग रहा करते थे और सन 1971 में सात हजार एक सौ छियानवे लोग रहने लगे थे। इंपीरियल गजेटियर में स्पीति का क्षेत्रफल 2155 वर्ग मील बताया गया है, जिसके अनुसार 1971 में स्पीति की जनसंख्या प्रति वर्ग मील चार से भी कम थी। अंग्रेजों को लाहौल स्पीति का प्रशासन सन 1846 में कश्मीर के राजा गुलाब सिंह से मिला था, जो आज़ादी के बाद भारत सरकार को मिल गया। सन अठारह ईस्वी में लाहौल स्पीति को कांगड़ा जिले में मिला दिया गया था। किसमें? कांगड़ा जिले में। लद्दाख मंडल के दिनों में स्पीत का शासक नोनो था। उस समय अठारह में लाहौल स्पीत को जब कांगड़ा जिले में मिला दिया गया तो लद्दाख मंडल के दिनों में स्पीत का जो शासक था वो नोनो था। ब्रिटिश राज में भी कुल्लू के असिस्टेंट कमिश्नर की देखरेख में यह कार्य नोनो किया करता था। सन 1873 ईस्वी में स्पीत रेगुलेशन पास हुआ तो लाहौल स्पीत को विशेष दर्जा दिया गया। नोनो को मालगुजारी एकत्र करने और छोटे मोटे फौजदारी मुकदमों का फैसला करने का अधिकार मिल गया था। आज़ादी के बाद लाहौल स्पीत पंजाब राज्य का जिला बना, जिसका मुख्यालय केलंग में बनाया गया। सन उन्नीस ईस्वी में हिमाचल प्रदेश जो है राज्य बना तो लाहौल स्पीत जो है अलग जिला बन गया। यह देश का सबसे दुर्गम क्षेत्र है, जहां जाया नहीं जा सकता।
स्पीत की भौगोलिक स्थिति के संबंध में लेखक कहता है कि यह इकतीस दशमलव चार दो और बत्तीस दशमलव पाँच नौ अक्षांश उत्तर की ओर और सतहत्तर दशमलव दो छः तथा अठहत्तर दशमलव चार दो पूर्व देशांतर के बीच स्थित है। यह इसकी अक्षांशीय और देशांतरी स्थिति है। यह चारों ओर ऊँचे पहाड़ों से घिरा हुआ क्षेत्र है। इन पहाड़ों की औसत ऊंचाई 18,000 फीट है। इसकी सीमा पूर्व में तिब्बत, पश्चिम में लाहुल, दक्षिण में किन्नौर और उत्तर में जो है लद्दाख से लगती है। इसकी मुख्य घाटी इसकी मुख्य घाटी स्पीत नदी की घाटी है। स्पीत नदी पश्चिम हिमालय में लगभग 16,000 फीट की ऊंचाई से निकलकर पूर्व में तिब्बत की ओर बहती हुई स्पीत में आती है और रामपुर बुशहर किन्नौर ज़िले में बहती हुई सतलुज में जाके मिलती है। यहाँ पारा नदी और पिन की घाटी भी है। एक है पारा नदी और पिन की घाटी। इसमें से आबाद केवल स्पीत घाटी ही है, जहाँ प्रति वर्ग मील चार से भी कम लोग रहते हैं। लेखक आश्चर्य व्यक्त करता है, क्या कि आठ नौ महीने शेष दुनिया से कटकर ठंड में ठिठुरते हुए लोग यहाँ रह कैसे रहे हैं? अब बात भी सही है, इतनी ठंडी में लोग कैसे रहते होंगे? उनके पास अपने घर गर्म रखने के लिए पर्याप्त साधन भी नहीं है, फिर भी वे रह रहे हैं। वे सिर्फ़ एक फ़सल उगाते हैं और कितना संघर्षमय जीवन ये लोग जीते हैं। लेखक प्रश्न करता है, क्या अपने धर्म की रक्षा के लिए रहते हैं? अपनी जन्मभूमि के ममत्व के कारण रहते हैं? या इस मजबूरी में रहते हैं कि कहीं और जा ही नहीं सकते, कहाँ जाएँ? या फिर और बातों के साथ साथ सब कारण है। लेखक कहता है, मैं नहीं जानता, मैं तो इतना ही देखता हूँ कि यहाँ लोग रह रहे हैं, इसलिए रह रहे हैं, और कोई तर्क नहीं है। तर्क से हम किसी चीज को भले सिद्ध कर लें, स्पीत में रहने को नहीं सिद्ध कर सकते। लेकिन तर्क का इतना मोह क्यों? ज्यादा करके संसार और निर्माण जो है अतर्क है, तर्क से परे है।
वास्तव में दो सत्य हैं, दो तत्व हैं, संसार और निर्वाण। निर्वाण माने मोक्ष और संसार आप जानते ही हैं दुनिया। ये दोनों पर तर्क नहीं किया जाना चाहिए। लेखक कहता है ये तर्क से परे हैं, तर्क से कुछ नहीं मिलने वाला है। स्पीत नदी के साथ साथ लेखक का थोड़ा परिचय स्पीत के पहाड़ों से भी है। स्पीत के पहाड़ लाहुल से ज़्यादा ऊंचे, नंगे और भव्य हैं। इनके सिरों पर स्पीत के नर नारियों का आर्तनाद जमा हुआ है। आर्तनाद एक पीड़ा, एक कसक, टीस, शिव का अट्टहास नहीं, भगवान शंकर का अट्टहास आपको वहां देखने को नहीं मिलेगा। हिम का, बर्फ का आनंद नहीं मिलेगा। ठिठुरन है, गलन है, व्यथा है, पीड़ा है। इस व्यथा की कथा इन पहाड़ों की ऊंचाई के आंकड़ों से नहीं की जा सकती। फिर भी जो सुंदरता को इंच में मापने के अभ्यासी हैं, वे भला पहाड़ को कैसे बख्श सकते हैं, छोड़ सकते हैं। वे यह जान लें कि स्पीत भव्य हिमालय की घाटी है, जिसे वे हिमालय जानते हैं। स्केटिंग, सौंदर्य प्रतियोगिता, आइसक्रीम, छोले भटूरे का कुल्लू मनाली, शिमला, मसूरी, नैनीताल, श्रीनगर, यह सब हिमालय नहीं है। हिमालय का तलुआ है। शिवालिक या पीर पांचाल का ऐसा ही कुछ उसका नाम है, यह तलहटी है। रोहतांग जोत के पार मध्य हिमालय है। कहाँ पर है? रोहतांग जोत के पार मध्य हिमालय है। इसमें ही लाहुल स्पीत की घाटियां हैं। इन घाटियों की औसत ऊंचाई नापी गई है। श्री कनिंघम के अनुसार लाहुल की समुद्र की सतह से ऊंचाई दस हजार पाँच सौ पैंतीस फीट है और स्पीत की बारह हजार नौ सौ छियासी फीट है, यानी लगभग तेरह हजार फीट तो औसत ऊंचाई है। मध्य हिमालय की श्रेणियां जो स्पीत को घेरे हुए हैं, उनमें से जो उत्तर में हैं उसे बारलाचा श्रेणियों के का विस्तार समझें। बारलाचा दर्रे की ऊंचाई का अनुमान 16,221 फुट से लगाकर 16,500 फीट का लगाया गया है। इस पर्वत श्रेणी में दो चोटियों की ऊंचाई इक्कीस हजार फीट से भी अधिक है। दक्षिण में जो श्रेणी है वह मा, माने श्रेणी कहलाती है, उसे माने श्रेणी कहते हैं। यह माने नाम जो है बौद्धों का एक महामंत्र है माने। ओम मणि पद्मभे हुं।
इनका बीज मंत्र है, इसका बड़ा महात्म्य है। इसे संक्षेप में माने कहते हैं, इसे संक्षेप में माने कहते हैं। कहीं इस श्रेणी का नाम इस माने के नाम पर तो नहीं है, लेखक ऐसा कह रहा है। अगर नहीं है तो करने जैसा है, बिल्कुल वही है। यहाँ इन पहाड़ियों में माने का इतना जाप हुआ है कि यह नाम उन श्रेणियों को दे डालना ही सहज है। निरंतर अनवरत ओम मणि पद्मभे हूँ बीज मंत्र का जाप वहां पर हुआ है। इंपीरियल गजेटियर में माने श्रेणी की ऊंचाई जो है इक्कीस हजार छह सौ छियालीस फीट बताई गई है। यह तो इस श्रेणी की किसी चोटी की ऊंचाई होगी, पो पूरी श्रेणी की ऊंचाई तो एक नहीं होगी। इसमें जो छोटी छोटी चोटियां हैं उनकी ऊंचाई सत्रह हजार फीट से अधिक होगी। कई गांव समुद्र की सतह से तेरह हजार फीट से ऊंचे बसे हैं। एक या तो चौदह हजार फीट की ऊंचाई पर हैं। यह मध्य हिमालय है, इसे मध्य हिमालय कहा जाता है। इसमें स्पीत जो है स्थित है। इसके पार बाह्य हिमालय दिखता है। इसकी एक चोटी तेईस हजार चौसठ फीट ऊंची बताई जाती है, इतनी ऊंचाई है। इसमें कई चोटियां बीस हजार फीट से अधिक ऊंची हैं। लेखक कहता है, मैं ऊंचाई के माप के चक्कर में नहीं हूं, और न इसे मैं मापने आया ही हूं, न इनसे होड़ लगाने के पक्ष में हूं। वह एक बार लोसर में जो कर लिया सो बस। इन ऊंचाइयों से होड़ लगाना मृत्यु है। हाँ, कभी-कभी उनका मान मर्दन करना मर्द और औरत की शान है। मैं सोचता हूं कि देश और दुनिया के मैदानों से और पहाड़ों से युवक युवतियां आएं, पहले तो स्वयं अपने अहंकार को गलाए। जो यहाँ आए तो पहले अपने अहंकार को गला दे, जो अहंकार पाल रखा है उसे समाप्त करे, फिर इन चोटियों के अहंकार को चूर करे, उस आनंद का अनुभव करे जो साहस और कुबत से यौवन में ही प्राप्त होता है। अहंकार का ही मामला नहीं है। ये माने की चोटियां बूढ़े लामाओं के जाप से उदास हो गई हैं। युवक युवतियां किल्लोल करें तो ये भी हर्षित हों। अभी तो इन पर स्पीत का आर्तनाद जमा हुआ है, वह इस युवा अट्टहास की गर्मी से कुछ तो पिघले। यह एक युवा निमंत्रण है, वास्तव में युवकों का आह्वान है। अगर वहां युवक जाएंगे और किल्लोल करेंगे तो निश्चित रूप से वह पहाड़ी जो है युवाओं के अट्टहास से, उनकी हंसी से उसमें कुछ गर्मी आएगी तो वो पिघलेगा।
लाहुल की तरह स्पीत में भी दो ऋतुएँ होती हैं। लेखक कहता है कि कहीं मैंने षड ऋतुओं का बखान किया है। ये षड ऋतुएँ क्या हैं बच्चों? आप जानते हैं अपने यहाँ ग्रीष्म, वर्षा, शरद, शिशिर, हेमंत और बसंत। लेखक कहता है ये मैं अभ्यासी हूँ इन ऋतुओं का, वह अभ्यास दोष के कारण है। यहाँ जून से सितंबर तक की एक अल्पकालिक बसंत ऋतु है। अल्पकालिक, बहुत छोटे समय। शेष वर्ष शीत ऋतु होती है। बसंत में जुलाई में औसत तापमान 15 डिग्री सेंटीग्रेड और शीत में जनवरी में औसत तापमान जो है 8 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। औसत से कुछ अंदाज नहीं लगता। बसंत में दिन गर्म होता है और रात जो है यहाँ ठंडी होती है। शीत में क्या होता है इसकी कल्पना नहीं की जा सकती। कभी रहकर देखा जा सकता है। कभी आप जाइए स्पीत में, फिर देखिए वहाँ की स्थिति। स्पीत में वसंत लाहुल से भी कम दिनों का होता है। बसंत में भी यहाँ फूल नहीं खिलते, न हरियाली आती, न वह गंध होती। दिसंबर में, दिसंबर से घाटी में फिर बर्फ पड़ने लगती है, अप्रैल मई तक रहती है। यहाँ ठंडक भी लाहुल से ज़्यादा पड़ती है। नदी नाले सब जम जाते हैं, सब में सब बर्फ से जम जाते हैं और हवाएं तेज चलती हैं। मुंह, हाथ, जो अंग खुले अंग हैं उनमें जैसे शूल की तरह चुभती है, सुन्न हो जाते हैं। स्पीत में लाहुल से भी कम वर्षा होती है। मध्य हिमालय मानसून की पहुंच के परे है। यहाँ बरखा बहार नहीं है। महाकवि कालिदास को अपने ऋतु संहार में यहाँ वर्षा का तो संहार ही करना पड़ेगा। ऋतु संहार उन्होंने लिखा है, उनका बहुत अद्भुत काव्य ग्रंथ है, जैसे मेघदूत है, रघुवंशम है, बहुत सारा उनका साहित्य है, कई नाटक भी लिखे हैं, अभिज्ञान शाकुंतलम है, विक्रमोर्वशीयम है। तो ऋतु संहार जो है उनका अद्भुत और सुप्रसिद्ध काव्य ग्रंथ है जिसमें ऋतुओं का वर्णन किया गया है। तो वही कवि, वही लेखक वही लेखक कहता है कि कालिदास को अपने ऋतु संहार में यहाँ वर्षा का तो संहार ही करना पड़ेगा। वर्षा ऋतु होती नहीं है। कालिदास में वर्षा का क्या ठाठ है, यह वर्षा वर्णन इस प्रकार शुरू होता है। देखिए, प्रिय, जल की फुहारों से भरे बादलों के मतवाले हाथी पर चढ़ा हुआ चमकती हुई बिजलियों की झंडियों को फहराता हुआ और बादलों की गरज के नगाड़े बजाता हुआ यह कामी जनों का प्रिय पावस राजाओं का सा ठाट बाट बनाकर आ पहुँचा। वहाँ पावस के मेघ आपको नहीं दिखाई देंगे। यह पावस यहाँ पहुँचता ही नहीं है। कालिदास के वर्षा की शोभा विंध्याचल में है, हिमाचल के इन मध्य की घाटियों में नहीं। मैं नहीं जानता कि इसका लालित्य लाहौल स्पीति के नर नारी समझ भी पाएँगे या नहीं। वर्षा उनके संवेदन का अंग नहीं है। यह जानते नहीं हैं कि बरसात में नदियाँ बहती हैं। बरसात में नदियाँ बहती हैं, बादल बरसते हैं, मस्त हाथी चिंघाड़ते हैं, जंगल हरे भरे हो जाते हैं। अपने प्यारों से बिछड़ी हुई स्त्रियाँ रोती कलपती हैं, मोर नाचते हैं और बंदर चुप मारकर गुफाओं में जा छिपते हैं। अगर काली महाकवि कालिदास यहाँ आकर कहें कि अपने बहुत से सुंदर गुणों से सुहानी लगने वाली स्त्रियों का जी खिलाने वाली, पेड़ों की टहनियाँ, बेलों की सच्ची सखी तथा सभी जीवों का प्राण बनी हुई वर्षा ऋतु आपके मन की सब साधे पूरी करें, तो शायद इस पीत के नर नारी यही पूछेंगे कि यह देवता कौन है, कहाँ रहता है, यहाँ क्यों नहीं आता। स्पीत में कभी कभी बारिश होती है। वर्षा ऋतु यहाँ मन की साथ पूरी नहीं करती। धरती सूखी, ठंडी और बंध्या पड़ी है। स्पीत में साल में एक फसल होती है। मुख्य फ़सलें हैं दो किस्म की, जो जौ, गेहूँ, मटर और सरसों। क्या क्या? जौ, गेहूँ, मटर और सरसों। इसमें भी जौ मुख्य है। सिंचाई का साधन पहाड़ों से आ रहे नाले हैं या उन पर बनाए कूल। ये नालियाँ पहाड़ों के किनारे किनारे बहुत दूर तक चली जाती हैं। स्पीत नदी का तट इतना चौड़ा है कि इसका पानी किसी काम में नहीं आता। स्पीत में ऐसी भूमि बहुत है जो खेती के लायक बनाई जा सकती है। शर्त इतनी है कि इसके लिए स्पीत में जल उलीचा जाए या फिर पानी का कोई और स्रोत पहुँच जाए। स्पीत में बच्चों कोई फल नहीं होता। मटर और सरसों को छोड़कर कोई सब्ज़ी नहीं होती। शायद ऊंचाई वायुमंडल के दबाव में कमी, ठंड की अधिकता और वर्षा की कमी वगैरह के कारण यहाँ पेड़ नहीं होते, इसीलिए स्पीत विशेषकर नंगी और वीरान है।
वास्तव में वर्षा यहाँ एक घटना है। कभी वर्षा हो गई तो उसे वहाँ के लोग घटना के रूप में लेते हैं। एक सुखद संयोग है। हम काजा के डाक बंगले में सो रहे थे, काजा के डाक बंगले में सो रहे थे तो लगा कि कोई खिड़की खड़का रहा है। आधी रात का भी पिछला पहर है, इस समय कौन है? लैंप की लौ तेज की तो खिड़की का एक पल्ला खोला तो तेज हवा का झोंका मुँह और हाथ को जैसे छीनने लगा। मैंने पल्ला भिड़ा दिया, उसकी आड़ से देखने लगा, देखा कि बारिश हो रही। मैं उसे देख नहीं रहा था, सुन रहा था। अंधेरा, ठंड और हवा का झोंका आ रहा था, जैसे बर्फ का अंश लिए तुषार जैसी बूंदें पड़ रही, जैसे नगाड़े पर थाप पड़ रही थी और दुंग छेन को हवा बजा रही थी, दुंग छेन को हवा बजा रही थी। महाशंख की ध्वनि घाटी में तैर रही थी। स्पीत की घाटी में वर्षा हो रही थी, कमरे में ठंड बढ़ रही थी। मैं बिस्तर में पड़ा पड़ा मालूम नहीं कब सो गया। सुबह उठा, चाय पीते पीते सुना कि स्पीत के लोग कह रहे हैं हमारी यात्रा बड़ी शुभ है। जानते हो क्यों? स्पीत में बहुत दिनों के बाद बारिश हुई है, तो स्पीत में मेरा पहुंचना उनके लिए सौभाग्य की बात है। अब बच्चों, आपने स्पीत में बारिश पाठ को देखा, यह एक यात्रा वृत्तांत है, वहाँ के प्राकृतिक सौंदर्य का चित्रांकन है। अब प्रश्न ये उठता है कि इतिहास में स्पीत का वर्णन नहीं मिलता क्यों? वास्तव में स्पीत की भौतिक संरचना एवं ऋतु चक्र विचित्र है। पर्वत श्रेणियों से घिरा होने के कारण और साथ ही दुर्गम दर्रों के बीच से बर्फीले रास्ते जो हैं वो खतरों से भरे हैं और आवागमन के साधनों से सर्वथा रहित हैं। वहाँ आने जाने का साधन भी अभी तक निर्मित नहीं हो पाया है। साल भर बर्फ एवं शीत के कारण अत्यंत कम जनसंख्या वाले इस क्षेत्र में जनसंचार के साधनों का भी अभाव रहा है। इस क्षेत्र का जिक्र सिर्फ राज्यों के साथ जुड़े जुड़े रहने के कारण आता है। यह क्षेत्र प्रायः स्वायत्त एवं प्रायः शेष संसार से कटा ही रहा, जिसके कारण इतिहास में स्पीत का वर्णन नहीं मिलता।
अब बच्चों, जब वहाँ इतनी समस्याएँ हैं तो प्रश्न ये उठता है कि स्पीत के लोग जीवन यापन के लिए किन कठिनाइयों का सामना करते हैं और उसका निराकरण वो कैसे करते हैं। वास्तव में स्पीत का जीवन यापन अत्यंत कठिनाइयों से भरा हुआ है। लंबी शीत ऋतु, वृक्षों के अभाव के कारण जलाऊ लकड़ी की कमी, साल भर से ठिठुरना, साल में एक बार खेती, सीमित एवं नाम मात्र की फसलों को उगाना संभव होना, वृक्षों के अभाव में फल का न होना, जीविका के साधनों की कमी आदि स्पीत में जीवन यापन की प्रमुख समस्याएँ हैं। आठ नौ माह तो पूरी तरह क्षेत्र शेष विश्व से कटा ही रहता है और इन कठिनाइयों का सामना के लिए वे अभ्यस्त हो गए हैं, उनकी आदत सी हो गई है। आपको जिस समय मैं स्पीत में वारिस बता रहा था तो एक प्रश्न उभरा था कि लेखक माने श्रेणी का नाम बौद्धों के माने मंत्र के नाम पर करने के पक्ष में क्यों है? वास्तव में बौद्धों का ध्यान साधना के लिए एक मंत्र है, ओम मणि पद्मे हुम। इसे संक्षेप में मंत्र कहते हैं, माने कहते हैं। यह एक ध्वनि मंत्र है, इनका बीज मंत्र है। इस मंत्र का बहुत महात्म्य है। पहाड़ियों में इस मंत्र का अनगिनत बार बौद्धों द्वारा और खासकर विशेषकर बौद्ध भिक्षु जो हैं उनके द्वारा इसका उच्चारण किया गया। इस कारण से लेखक माने श्रेणियों का नाम बौद्धों के इस मंत्र माने के नाम पर रखने के पक्ष में है। वहाँ केलंग की बात आई थी तो केलंग के बादशाह को किस बात की हमेशा आशंका बनी रहती है? काजा क्षेत्र स्पीत में है, काजा का उल्लेख मैंने किया था। यह क्षेत्र केलंग राज्य के अधीन है। काजा क्षेत्र के अंतर्गत इस क्षेत्र पर अपने आधिपत्य हेतु केलंग के बादशाह को वहां के सूबेदार से संपर्क हेतु वायरलेस सेट पर निर्भर होना पड़ता है। वहां जाने के लिए सम्यक आवागमन के साधनों के अभाव में काजा की व्यवस्था के लिए सूबेदार पर निर्भरता से केलंग के बादशाह के मन में यह हमेशा आशंका बनी रहती है कि कहीं काजा का सूबेदार उनसे विद्रोह की कोई योजना तो नहीं बना रहा है।
अब आइए हम इसके निष्कर्ष पर चलें। आपको मैंने बताया कि कृष्णनाथ लिखित स्पीत में वारिस पाठ एक यात्रा वृत्तांत है। स्पीति हिमाचल के मध्य में स्थित है। यह स्थान अपनी भौगोलिक एवं प्राकृतिक विशेषताओं के कारण अन्य पर्वतीय स्थलों से भिन्न है। लेखक ने इस पाठ में स्पीत की जनसंख्या, ऋतु, फ़सल, जलवायु और भूगोल का सम्यक वर्णन किया है, जो परस्पर एक दूसरे से संबंधित है। पाठ में दुर्गम क्षेत्र स्पीत में रहने वाले लोगों की कठिनाई भरे जीवन का वर्णन किया गया है। लेखक कहता है, कुछ युवा पर्यटकों का पहुँचना स्पीत के पर्यावरण को बदल सकता है। यही इस पाठ का प्रतिपाद्य है।